सुझ प्रजेक्ट को समझें को वीडिये काम करते हैं उसको काम करें उसको कंप्यूटर समझता है इसलिए जब आप सबसे पहला दो आइंड लेंगर सी उसमें बना जाता है प्रप्राइम प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथ़ड बिच सी प्रणाइंड लेंगरा जाता है तो प्रॉब्लम के समझे कि मेरे पास एक सॉफ्टेयर जहां से मैं डेटा डाउनलोड करता हूं पर चोटी सी प्राब्लम है कि मेरा सॉफ्टेयर डेटा डाउनलोड नहीं करता है इतला कि वह एक्सल फाइल को नहीं बनाता है उसके अंधा देटा डाउनलोड हो ज mudar कि अब मेरे प्रब्लम में है कि मुझसे हर दीन एक फाइल बनाना और फाइल को एक folder से systematic folder के दंग में arrange करना हो जैसे कि ईडाइप के अंदर 2023 का folder बनाना होता है 2023 के अंदर महीना चला है बारा तो इसके अंदर new करके हम 12 नाम का folder या December नाम का फोल्ट मनाएंगे फिर इसके अंदर आज तारिक है दो तो इसके अंदर एक और फोल्डर बनाएंगे दो नाम के पिर इसके अंदर हम एक फाइल एड़ करेंगे एक्सल फाइल और उस फाइल के अंदर नाम जो है तो कैसे करें इसी प्राइल की स्रॉलुशन को हम आपके साथ करें तो इसके लिए हम एक्सल फाइल लेते हैं और यहां पर ओपन करें और डेवलपर टैप पर जाके वीजल बसी करतें और मैं यहां पर सेकेंडी स्क्रीन दो इसके अंदर सब्जेक्ट बनाते हैं हमारा पहला प्रजेक्ट ना तूसरा प्रजेक्ट है अब इसमें हम करेंगे सबसे पहले मुझे क्या करना है तो सिस्टम डेट एंड टाइम कैसे लेंगे तो सिस्टम टेट हैं नहीं नहीं एक्सल में कैसे करेंगे चलिए एक्सल में फरमुला होता है टुड़े तो पूरे क्या गरता है करें सिस्टम डेट देता है तो एक्सल में चीज होता है डेट अगर हम यहां पर MSG box के अंदर अगर हम डेट डालते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पर सिस्टम डेट आपको देखें अब इसी में अगर हम कि यहां पर सेम चीज़ करेंगे कि हम के अंदर अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि यह क्या है एक फंक्शन काई करेगा पर ऊड़ीज़र कहा होगा हम फॉर्मूला भी लगाते है एक्सले लगाते ना हम बुलें कि इस यह पर फॉर्मूला करके तौर करेंगा इसके लिए हम वेरेबल्स लेते हैं अब वाई क्या है यहां पर वाई को हम कह सकते हैं टेंपरली सेविंग लोकेशन हमने वाई को यहां डिफाइन नहीं किया है यहां जहां जहां मुझे यहां के जरोत पड़ीगी ना वहां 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 वाई लेगी हमने कर दिया मंत मंत के अंदर हमारे मंत क्या कर रहा है नंबर दे रहा है लेकि मुझे देसंबर चाहिए एक्सल में क्या लगाएंगे सब्सक्राइब इन वर्ड़े को में लगा के तीन बार एम एम करेंगे एम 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 जागे देसंबर आएगा चाहां पर करेंगे तो पूरा देसंबर आपको एकश्ब़गे लिए के अंदर में अगर आपको टेक्सलाबला अप्या करना है थो आपकी सब को सर बार i आ कि क्या करेंगा देसंबर लेगा और किस चाहिए एम और दांदी इक्वल टू बे आन लगैप बेसका एक बद चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं msg बॉक्स के अंदर में यहां पे वाई क्या होगा कि पूड़ा दोजार्टेइस दी एस एंड टू शोगर देगा जोगर दिया ओके अब बात होती है में फाइल नेम भी चाहिए एफन इक्वल टू अब फाइल नेम बेट नहीं देसे क्यों अगर आप देखेंगे msg बॉक्स के अंदर में अगर मैं एफन को यूज करूंगा तो बाइट फॉल फॉर्मेट होता है और यूज नहीं लेता है अब मेरा पास लैस का फॉर्मेट नहीं है क्योंकि मैं अपना फॉर्मेट कुछ इस तरह का डाल लखा हूं इसलिए ठीक ह है विद्ध संट है अपनों चाहिए एक लाइंबदम चाहिए एक एक्स फॉर्मेट खेंगें और इस फॉर्मेट के अंदर में हम क्या करनेंगे दीडी स्लैस एमम्म स्लैस वाइड वाइड नहीं अब इसको रॉन करके देखिए पुड़ा इस तरह का फॉर्माट देगा अब चाहत इससाथ एक्सेंशन भी कि यहां पर डॉट एक्सलेस एक्स कर दीजिए तो पुड़ा फाइल नेम जो दिखाएगा जो में बनाना है तो पुड़ा फाइल नेम दिखाएगा तो कॉन करते ह अगर सुदीप लिखा हुआ है और कुमार लिखा हुआ है तो कॉनका एंट फॉर्मल लागाने के जगाव पर इसको सेलेक किजिए एंड पर्टिसको सेलेक आए सुदीप कुमार ठीक है अब बहुत आती है फॉल्लर बनाने कि एफॉल्लर कैसे बढ़ते है कि एक फॉल्लर बनाने के लिए एक होता है में डायक्तरी में डायक्तरी में के ली आए एक और होता है फोल्डर बनाने कि थीक है कि अधियर है कि ए लिए अब इसके आगे मुझे अपना फोल्डर का पाथ कि मुझे इड्राइव के अंदर स्लाइश टूटाउजन कॉन्टी थी का फोल्डर था से मुझी तरह से मुझे यहां पर कि इसके अंदर स्लाइश कि मुझे दिवी एस अब एक बार में एक ही फुल्डर बनाएगा इस दिवल्ला नाम हुआ है तो प्रॉलम है तो मैंने मैनुवल लिख दिया ला इसमें तो मैंने मैनुवल लिख दिया कि मुझे तो इसको साथ करना ना इसमें कौन के जाने की यूज करेंगे जहां 2023 है वहां पे हम यूज कर लेंगे विदावर्टर कॉमा क्योंकि इन्वर्टर कॉमा में टेक्स होता है और यूज को मैं डालेंगे तो वाइन आंगा ही बन जाए रहे हैं सेम उसी तरह से 1%y के अंदभ slash n % यहां आपे रकियो m टिक है यहां वे n % ay n % slash n %m n % पाइट के चाहिए न में तो ए टीन बना आप अब जो फोल्डर बना है उसके अंदर फाइल बना और मुझे पहले पता है कि एफN के अंदर जो फाइल नेम एक उसी नेम के इसाफ से फाइल मुझे इस लोकेशन में शीव करना है दन है तो कल जो हमें सीखा था वो इंप्लिमेंट करेंगे कि बार बोक्स दॉट आइड डॉट सेव एज दॉट सेव एज और इस दे देंगे और फाइल नेम के लिए अगें दी अन परचेंट स्लैश अन परचेंट एफेट कि अब आपको इस लगता है कि काफी बड़ा हो गया ना कि आप यहां पर इसको कॉपी कर लिजिए कि पट कर लिजिए और यहां पर पी इक्वल टू देदीजिए और यहां पर स्पेस पी कर दीजिए टीक है तो आपने एक खुब है इसको करना पड़ेगा यहां पर वर्क बॉक में क्या करेंगे क्योंकि अभी जो एड हुई है वही टेक्टिव है यहां लिखेंगे एक्टिव और आप चाहते हैं यहां पर मैसेज देना एम एस जी बॉक्स पाइल एंड पोल्डर क्रिएट है जो भी मैसेज देना चाहते है जो आपकी भावना है कि अब इसको रहन करते हैं अब इसको एक के करके समझाता हूं जाएगे स्टेप स्टेप एस्ट करके अब यहां पर देखें वाई के ऊपर तोड़ तईस आ गया अगया अगया है सर दिख रहा है अब यहां पर इड्राइब में फोल्डर बनाया आप चेक कर सकते फोल्डर यहां पर इड्राइब में फोल्डर बन गया उसके बाद यहां पर क्लिक किया अब देखेंगे यह 2023 के अंदर बेसंबर नाम पर फोल्डर बन गया फिर इसमें किया देखें पीके को पूरा पाथ आ गया वाकबुक एड्ड हुआ और सेव हो गया देख सकते यहां तो आगया सेव हो गया ना सब लेंगे फैल प्लोज भी होगी अन मैसेज आ गया फैल क्लियर प्रियेट है यहां जाकर देख सकते हैं कि दुसंबर के अंदर दो के अंदर फैल क्लियर प्रियेट है ठीक है अब यहां में कोश्चन आता है कि इसको क्या करना हो अब मुझे जब भी अपना डाउनलोड करना हो तो सबसे पहले इस मैक्रो को आपको रन करना परेगा तीक है ना मैं चाहता हूं कि जैसे मैं अपना एक सबसे पहले हम फाइल को सेव करते हैं क्योंकि फाइल सेव नहीं है और ब्राउज में जाके मान लिजम डी राइं में डाल देते हैं डी राइं में प्रोग वन के नाम से ठीक है इसके लिए क्या करना होगा कि जो आपका माइक्रो का नाम है ना इस नाम को कर दीजिए कॉपी और इसको आप चले जाए दिस वर्क बुक दिख रहा है इस पर डबल क्लिक इस तरह से ब्लैंक दिखेगा यहां पर वर्क बुक स्लेक कीजिएगा और यहां पर ओपन आजाएगा अब उस माइक्रो नेम यहां पर सिफ डाल ठीक है अब यहां पर चोटी से प्राब्लम है कि जैसे दुबारा इस माइक्रो को रन करूंगा अब यहां पर और रहा है क्योंकि यह राएं में और दोजार तैस का फोल्डर बना ही नहीं पाए है एक नाम के दो फोल्डर होते हैं हमने यहां पर पर कुछ ऐसा तो नहीं दिया है कि पहले बड़ा फोल्डर हो तो इग्नोर करते करते ऐसा कुछ तो नहीं दिया इसमें और यह तो गदापरसाद है जो बोलें यह ही करेगा क्या करें इसके लिए है कि हमोजार है कि साल का फोल्डर साल में एक बार सब्सक्राइब नहीं नहीं का मन्त में बनाएंगेया इनका दिन में बनाएंगे बड़ावर बनाते तो यहां पर एक कोड़ करेंगे तो है और रिजूम नेक्स्ट इसका काम क्या होता है कि इसके नीचे जितने भी लोग का लाइन का किसी भी लाइन ने आयर आया तो उसको स्किप करके वह अग्ली लाइन में चला जाए जैसे कि 2023 के अंदर मैं इस फॉलर को डिलीट कर लेता हूं तब 2023 का और दिसंबर का फॉलर नहीं बने कि देखें कोगि कि अलवरी बना हुआ ना उससे किप कर दिया उसे रियो कि इसमें एरर आया कि या कि आ M पाथ ग्राओं कि इसको इसको स्किप करके इसको रान कि क्योंकि मुझे नहीं बनाने आप लुए उसे के अंदर जाकर मंज का बनाऊंगा कि में मन का फूल्टर बना हुआ हुआ थो म hon думar को तो दबारा नहीं बनाना था उसी मन्द के अंदर जाके आज के दिन का फूलटर बनाना था स्मल्ख ऑन ज्याल गांकर जैसे जन्वरी आएगा जैसे जन्वरी आएगा यह तो भी सुझाएगा तो भी सुझाएगा समझ गया है तो एक कोड प्रफेक्ट ली हो गया है कि अब इसको रन करते है कि मेरा फाइल ओपन होते हुए अब मुझे क्या करना है कि इस फाइल को जस्ट ओपन करना है इसको सेफ करके क्लोज कर देता हूं और इस फाइल को प्रोवन को रन करते हुए हो गया सर मैक्रों हो गया यहां देके दो नंबर और यहां पर फाइल बना दिया मैं डिलीट कर दिया था मैंने अब कोश्टन ही आता है कि मुझे फाइल भी ओपन करने पड़ते हैं मैं अपने फाइल को जो ओपन नहीं करना चाहता हूं मुझे याद ही जाता मैं चाहता हूं कि भाइल मेरा फाइल अटोमेटिकली ओपन हो चाहिए इसके लिए आपको लगाना होगा सिदूल टाक्स अपने सिस्टम करेंगा यो य supply हिए सिदूल टाक्स अची डूल यहाँ यहाँ या parle है इतिनक इसको पता हो इसके बारे में यह बिंदो का पाथ है कि उसके बाद तकूक्त स हệc लिए तो यहां पे लिख देते हैं प्रॉक और पि ट्रिगर लिओ करना है डेली करना मंदली करना है तो मैं एक काम करता हूँ तालीस है तालीस कर देता हूँ ठीक है इसके बाद हम यहां पर टिगर के बाद action action में क्या करना है तो हमने बुला स्टार्ट प्रोग्राम और अपना फाइल कर लिए जो भी दाइब में बिना आप रोगा लिए तैन ओके और इसको कर दीजे अब जैसे 47 46 होगा ऐसी आपना मैकर अपना हो जाएगा तो क्या हुआ हुआ कि हम डाइब डिफॉल्ट सीडूलर के जरिए हम अपना प्रग्राम नहीं कर सकते हैं कि एक मैक्र ऐसा बनाया जो फुल्ली ऑटोमेटेर जिसे मुझे कुछ नहीं करना पड़ेगा सरा काम ऑटोमेटिक हो जाएगा तो क्या हुआ कि हमारा जो प्रग्राम हमने उसको पनाया जो भी गंटेनर ऊसके अंदर किये पोड करने के बाद आप हमने क्या किये उतको इवेंट माइक्रो में डाल दिया कि जब मेरा फाइल ओपन होगा तो यह अटोमेटिक रण हो जाएगा अब यहां पर कुश्चन आता है कि हम मेरा फाइल भी ओपन क्यों करूँ मैं चाहता हूं मेरा फाइल भी खुद पर खुद ओपन हो जाए तो हमें टाक्स टूरण में उस फाइल की पाथ देदी एक प्रटिकुलर टाइम पे फाइल ओपन हो जाए अब उसी फाइल के अंदर हम कोड कर देंगे लास्ट में कि एक्टिव वागु डॉक्ट क्लोज कर देंगे जो हमारी माइक्रो वाइल है वह बन्द हो जाएगी तो सा अबने आप मैंने कुछ करना हो साथ अपने आप ऑपन हो रहा है कि सैटालेस में बचके कुछ सेकेंद पर चाल लुए है अब बन्द हो गया है तो यह हैंग हो गया कारण से मेरे सिस्ट्रम अधारं से हैंग हो नौट अट्वाइश्च का फोल्टर पुन गया इस नंबर का अब इसी के मदद से हमने अपने ऑफिस में सारी रिपोर्ट में काम करता था तो दो से रही सो रिपोर्ट बनाती थी पड़े और अब सामने वाला बन्दा बोलता होता क्या था कि मेरे पास च्छेतरा का डेटा आते थे च्छेतरा से हमें बहुत जब जब कुछ फाइद मांगता रहता था तो हमने क्या कि है कि उस डेटा के ओपर जो भी पॉस्सिबिलिटी थी इतने तरह के चीज़े हो सकती है वो सा का रिपोर्ट का एक एलोगेशन कर दिया ठीक है और करने के बाद हमने उसको दे दिया ठीक है कि हमने बुलाए कि आप बहुत आपको जो भी रिपोर्ट चाहिए यहां साब कर लिए कि इस बिल्कुराओ अब कर दिए अब कर दिए अब अब आपना अपना सरवरी बंद कर दीजेगा तो आपका कुछ भी काम करेंगा वेजाइट भी काम ने करेंगा ठीक है